प्रधानमंत्री ने कहा, सरकार सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर काम करती है। अर्थव्यवस्था पर कोविड महामारी के प्रभाव को कम करने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित रखने के लिए रिजर्व बैंक ने नीतिगत ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के पहले चरण में आज 11 जिलों के अट्ठावन निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान जारी। और आजीविका मिशन के तहत रायगढ़ जिले में महिलाओं और युवतियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए दिया जा रहा है सिलाई का प्रशिक्षण। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा देश के लोगों की सेवा के लिए प्रतिबद्ध है। कल शाम एक समाचार एजेंसी के साथ साक्षात्कार में श्री मोदी ने कहा कि भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार सत्ता में सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ काम करती है। आगामी विधानसभा चुनाव के बारे में प्रधानमंत्री ने कहा कि सभी पांच चुनावी राज्यों में भाजपा के पक्ष में लहर है। उन्होंने कहा कि पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी। श्री मोदी ने कहा कि जहां भी भाजपा को स्थिरता के साथ काम करने का मौका दिया गया है, वहां सत्ता समर्थक माहौल है। उन्होंने कहा कि जब भाजपा चुनाव जीतती है तो वह जमीनी स्तर से जुड़ी रहती है और लोगों का विश्वास जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ती है। प्रधानमंत्री ने one nation one ration card एक ऐसी योजना का उल्लेख करते हुए कहा कि इस तरह की योजनाओं को आसानी से लागू करने के लिए डबल इंजन की सरकार बेहतर साबित होती है और गरीबों के हित में अधिक योजनाएं लागू की जा सकती हैं।
राशन कार्ड होगा, अगर वो महाराष्ट्र में है तो भी उसको free price, fair price shop से उसको अनाज मिल जाएगा। अब दो राज्य ऐसे निकले जिनको सुप्रीम कोर्ट को डंडा मारना पड़ा, कहना पड़ा कि भाई one nation one ration card गलत क्या है, तुम लागू करो। अब इसलिए हम कहते हैं कि डबल इंजन की सरकार होती है तो गरीबों को सबसे ज्यादा लाभ होता है। अब जैसे जीएसटी कानून आया, पहले हमारे देश में हर जगह पर टैक्सेशन की सिस्टम इतनी अलग अलग थी कि विदेश के निवेशक जो होते थे उनको बहुत दिक्कत होती थी कि भाई हमें एक राज्य में अगर कारखाना लगाते हैं तो हमें वहाँ इस प्रकार का प्रॉब्लम होता है, दूसरे में लगाते हैं तो दूसरा होता है। अब जीएसटी होने के कारण उनको भी सहूलत हो गई। तो हम जो ये कह रहे हैं कि भाई डबल इंजन की सरकार, हम ऐसी व्यवस्थाएँ करें, अपनी विविधता को बनाए रखना है, भारत की विविधता ही उसकी ताकत है, लेकिन व्यवस्थाओं को भी बनाए रखना है। और इसलिए हम कहते हैं कि जब डबल इंजन लगता है तो ताकत बहुत बढ़ जाती है, हमारी शक्ति वेस्ट नहीं होती है। हमें इसका उपयोग सिर्फ और सिर्फ देश का कल्याण, गरीबों का कल्याण, देश के युवाओं का भला, इतना ही हमारा अर्थ है।
कृषि कानूनों के बारे में प्रधानमंत्री ने कहा कि तीनों कानून किसानों के लाभ के लिए लाए गए थे, लेकिन देश के हित में उन्हें वापस ले लिया गया। श्री मोदी ने कहा कि उन्होंने हमेशा किसानों के लाभ के लिए काम किया है और उन्होंने भी हमेशा उनका समर्थन किया है। श्री मोदी ने कहा कि सरकार की नीतियाँ ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को अवसर दें। श्री मोदी ने कहा कि सरकार की प्राथमिकता गरीबों के लिए घर, शौचालय, स्वस्थ पेयजल, स्वास्थ्य सुविधाएँ और मूलभूत सुविधाएँ सुनिश्चित करना है और अगर कोई उन्हें समाजवाद कहता है तो ये उन्हें स्वीकार्य है। क्षेत्रीय आकांक्षाओं के मुद्दे पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भाजपा देश की प्रगति के लिए क्षेत्रीय आकांक्षाओं को पूरा करने में विश्वास करती है। श्री मोदी ने कहा कि सरकार ने आकांक्षी जिलों की पहचान की है जहाँ उन पर विशेष ध्यान दिया गया है। प्रधानमंत्री ने कहा, जिले तेजी से आगे बढ़े हैं और उनमें से कुछ ने कई कसौटियों पर राज्य औसत को भी पार कर दिया है। देश में महामारी की स्थिति के बारे में श्री मोदी ने कहा कि उन्होंने हमेशा लोगों से कोविड के खिलाफ सतर्क रहने का आग्रह किया है क्योंकि ये संक्रमण बहुत अप्रत्याशित है। श्री मोदी ने कहा कि लोगों को देश में इसके प्रभाव को कम करने का प्रयास करना चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि समस्या ये है कि कुछ राजनीतिक दलों ने महामारी के खिलाफ देश की तैयारियों को अस्थिर करने के लिए भय फैलाने की भूमिका निभाई है। रिजर्व बैंक ने नीतिगत ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। मौद्रिक नीति समिति ने सर्वसम्मति से रेपो दर को चार प्रतिशत पर बनाए रखने का फैसला किया है। द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक के बाद रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने बताया कि बैंक दर और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी यानी कि एम एस एम एफ एस दर में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है और ये चार दशमलव दो पांच प्रतिशत पर ही रहेगी। रिवर्स रेपो दर में भी कोई बदलाव न करते हुए इसे तीन दशमलव तीन पांच प्रतिशत पर बनाए रखा गया है।
श्री दास ने कहा कि मौद्रिक नीति समिति ने अर्थव्यवस्था पर कोविड महामारी के प्रभाव को कम करने, वृद्धि दर बनाए रखने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित रखने के लिए मौजूदा नीतिगत दरें अपरिवर्तित रखने का फैसला किया है।
9th and 10th February 2022, and based on an assessment of the current macroeconomic situation and outlook, it voted unanimously to keep the policy repo rate unchanged at 4%. The MPC also decided by a majority of 5 to 1 to continue with the accommodative stance as long as necessary to revive and sustain growth on a durable basis and continue to mitigate the impact of COVID-19 on the economy, while ensuring that inflation remains within the target going forward.
उल्लेखनीय है कि केंद्रीय बजट 2022-23 प्रस्तुत किए जाने के बाद ये पहली मौद्रिक नीति पेश की गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भूमकाल आंदोलन को आदिवासियों के स्वाभिमान, आदिवासियों के जल, जंगल और जमीन तथा आदिवासियों की स्वतंत्रता की लड़ाई बताई है। उन्होंने कहा कि शहीद गुंडाधुर ने सीमित संसाधनों के बावजूद अंग्रेजों से लोहा लिया और वे अंग्रेजों के सामने झुके नहीं। उन्होंने आदिवासी समाज को जोड़ा। ये बात मुख्यमंत्री ने भूमकाल स्मृति दिवस के एक दिन पहले कल रायपुर निवास कार्यालय से नगरपालिका कांकेर के घड़ी चौक पर स्थापित अमर शहीद गुंडाधुर की प्रतिमा का वर्चुअल लोकार्पण करते हुए कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि देश की आजादी की लड़ाई में हमारे इन वीर स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों का अमूल्य योगदान जिस तरह से रेखांकित होना था वैसा रेखांकित नहीं हो पाया। अब हमारा आदिवासी समाज जागृत हो रहा है और इन वीरों के योगदान को रेखांकित करने के साथ उनका स्मरण भी कर रहा है।
में नारायण सिंह की लड़ाई, ये सारे हमारे आदिवासी या तो जमींदार थे या राजा थे या समाज के नेता थे। इन्होंने अपने आजादी को अंग्रेजों के सामने झुके नहीं और ये लड़ाई लड़े। हमारे महानायकों का अमूल्य योगदान उस प्रकार से रेखांकित नहीं हो पाया जिस प्रकार से उन, लेकिन अब धीरे धीरे समाज जागृत हो रहा है और लगातार, चाहे वो शहीद गैर सिंह की बात हो, चाहे शहीद गुंडाधुर की बात हो, समाज जागृत होके इनके योगदान नमन करते हुए सभी साथियों को बधाई और शुभकामना देते।
मुख्यमंत्री ने कहा कि बस्तर के विकास में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी। उन्होंने अमर शहीद गुंडाधूर की स्मृतियों को चिरस्थायी बनाने के लिए कांकेर वासियों द्वारा उनकी प्रतिमा की स्थापना के कार्य की सराहना की। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के पहले चरण में आज 11 जिलों के अट्ठावन निर्वाचन क्षेत्रों में वोट डाले जा रहे हैं। दोपहर तक मिले आंकड़ों के मुताबिक लगभग 50 प्रतिशत वोट डाले जाने के समाचार मिले हैं। ये मतदान शाम छह बजे तक चलेगा। आज हो रहे चुनाव के लिए तिहत्तर महिलाओं सहित कुल 623 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। इस चुनाव के लिए लगभग दो करोड़ अट्ठाईस लाख मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग कर रहे हैं। निर्वाचन आयोग ने स्वतंत्र, निष्पक्ष, पारदर्शी और कोविड से सुरक्षित मतदान के लिए व्यापक प्रबंध किए हैं। इस चरण में जिन उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होना है, उनमें भाजपा प्रत्याशी के रूप में उत्तराखंड की पूर्व राज्यपाल बेबी रानी मौर्य, सुरेश राणा, श्रीकांत शर्मा और चौधरी लक्ष्मी नारायण, पंकज सिंह और संगीत सोम शामिल हैं। वहीं समाजवादी पार्टी ने इस चरण के दौरान नाहिद हसन, संजय लाथर और सुनील चौधरी के साथ पूर्व मंत्री शाहिद मंजूर को मैदान में उतारा है, जबकि बसपा की टिकट पर मदन चौहान और कृपाराम शर्मा को मैदान में उतारा गया है। कांग्रेस के उपेंद्र सिंह और पंखुड़ी पाठक और आम आदमी पार्टी के पंकज अवाना की किस्मत भी आज ईवीएम में कैद हो जाएगी। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश में सात चरणों में चुनाव होने के हैं। यहां दूसरे चरण के लिए 14 फरवरी को मत डाले जाएंगे। आजीविका मिशन के तहत रायगढ़ जिले में घरेलू महिलाओं और बेरोजगार युवतियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें कौशल उन्नयन का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसी कड़ी में रायगढ़ में सिलाई प्रशिक्षण कार्यक्रम चल रहा है। प्रशिक्षण के बाद महिलाओं को उद्योग समूहों के कर्मचारियों और स्कूली बच्चों के लिए यूनिफॉर्म की सिलाई का कार्य दिए जाने की व्यवस्था भी की जाएगी। लाइवलीहुड कॉलेज में इन महिलाओं को अत्याधुनिक मशीनों के जरिए सिलाई सिखाई जा रही है। व्यावसायिक प्रशिक्षण मिलने से महिलाएं संतुष्ट हैं। उनका कहना है कि बेहतर कार्य करने पर वे आसानी से आत्मनिर्भर बन सकेंगी।
अपने पैरों पर खड़े हो रहे हैं, सेल्फ डिपेंड बन रहे हैं, तो अपने आप एक अलग ही खुशी रहता है कि हाँ अब किसी पे डिपेंड रहना नहीं पड़ेगा। घर वालों का भी हेल्प हो जाएगा, पापा का भी हेल्प हो जाएगा, हर किसी का हो जाएगा, किसी का मांगना नहीं पड़ेगा, किसी चीज़ के लिए रुकना नहीं पड़ेगा, अपने जितने सपने हो सब पूरा कर सकेंगे।
सर हम लोग को तो ट्रेनिंग दिया गया था, पैंट शर्ट की दिया गया था। अब बोल रहे हैं कि अभी रेडीमेड कपड़ा वगैरह रहता है ना, वो मतलब सिलने के लिए दिया जाएगा, जैसे कि स्कूल ड्रेस हो गया, पैंट शर्ट, ये सब देंगे सिलने के लिए ऑर्डर में।
अपर कलेक्टर डिंगेश पटेल ने बताया कि सीएसआर मद से 30 लाख रुपए की राशि स्वीकृत करके शहर की महिलाओं को सिलाई की ट्रेनिंग देने का ये काम किया जा रहा है। इस प्रशिक्षण का उद्देश्य है कि महिलाओं को रोजगार के नए अवसर मिले और उनकी आय में वृद्धि हो।
तौर पर हमने तीस महिलाओं को जोड़ा है और साठ मशीनें हैं, इसमें बढ़ा कर महिलाओं की संख्या साठ की जाएगी और भविष्य में और इसका विस्तार किया जाएगा और मशीनें परचेस की जाएगी और स्थानीय मार्केट में उसको विक्रय के लिए हम प्रोत्साहित नवाचार के रूप में परियोजना हमने स्थापित की है और निश्चित रूप से महिलाओं को इसमें अधिक से अधिक लाभ मिलेगा, क्योंकि ये स्किल वाला काम है और उसमें महिलाएँ जुड़ती जाएँगी और एक हब के रूप में स्थापित करने में सक्षम होंगी।
अपर कलेक्टर ने यह भी कहा कि इस कार्यक्रम की मदद से कोरोना महामारी के इस दौर में आर्थिक तंगी से जूझ रही महिलाओं और युवतियों को आमदनी की अतिरिक्त जरिया भी मिल सकेगा। और अब कुछ खबरें जिलों से। मिलेट मिशन के तहत प्रदेश में कोदो, कुटकी और रागी के उत्पादन रकबे में बढ़ोतरी के लिए कार्य योजना बनाई जाएगी। प्रदेश में वर्तमान में उनहत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र में इन फसलों का उत्पादन किया जाता है। अगले खरीदी वर्ष तक फसल उत्पादन के क्षेत्र को बढ़ाकर एक लाख सत्रह हजार हेक्टेयर किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। मुख्य सचिव अमिताभ जैन ने कल मंत्रालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित मिलेट मिशन की अंतर विभागीय समन्वय समिति की बैठक में कोदो, कुटकी और रागी के प्रसंस्करण और मार्केटिंग के संबंध में विस्तृत कार्य योजना बनाने के निर्देश दिए। उन्होंने इन फसलों के फायदों के विषय में किसानों को जानकारी देने और इनके उत्पादन के लिए किसानों को प्रेरित करने पर भी जोर दिया। गौरतलब है कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा कोदो, कुटकी और रागी की खरीदी समर्थन मूल्य पर की जा रही है। कोरोना संक्रमण से बचाव, वैक्सीन को लेकर भ्रांतियों को दूर करने और टीबी बीमारी की रोकथाम के लिए राजनांदगांव जिले में आदिवासी बहुल इलाकों में जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। इस अभियान के तहत महापौर हेमा देशमुख और जिले के मुख्य स्वास्थ्य और चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मिथिलेश चौधरी ने जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। देश भर में संचालित 100 दिन 100 जिला अभियान के तहत ये जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस मौके पर महापौर ने कहा कि कोरोना की भ्रांतियों को इस अभियान के जरिए दूर किया जाएगा। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत बालोद जिले के गुरूर विकासखंड के पेरपार गांव में ग्रामीणों को रोजगार के साधन मिले हैं। गांव में रहने वाली तुलसीबाई ने पशुपालन कर दुग्ध उत्पादन को अपने परिवार का मुख्य व्यवसाय बनाया है। इससे उन्हें प्रति माह लगभग 30 से चालीस हजार रुपए की आमदनी हो रही है। जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी डॉक्टर रेणुका श्रीवास्तव ने बताया कि योजना के तहत पशु शेड का निर्माण होने से तुलसीबाई ने परिवार सहित दुग्ध व्यवसाय को मुख्य व्यवसाय बनाकर पशुपालन शुरू किया। अब उनके पशु शेड में मवेशियों की संख्या बढ़कर बयालीस हो गई है, जिससे प्रतिदिन लगभग 40 से 50 लीटर दूध का उत्पादन हो रहा है। और बुलेटिन के अंत में अब मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री ने कहा, सरकार सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर काम करती है। अर्थव्यवस्था पर कोविड महामारी के प्रभाव को कम करने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित रखने के लिए रिजर्व बैंक ने नीतिगत ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के पहले चरण में आज 11 जिलों के अट्ठावन निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान जारी। और आजीविका मिशन के तहत रायगढ़ जिले में महिलाओं और युवतियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए दिया जा रहा है सिलाई का प्रशिक्षण। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।